नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Bindass Khabray में, जहां पर हम आपको दिखाते हैं देश दुनिया की ताजा और बड़ी खबरें। तो बिना समय गंवाए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला। और इसी के साथ आज की पहली बड़ी खबर कि राशन कार्ड वालों को अब फ्री अनाज के साथ मिलेगा फ्री में दाल, जाने सरकार का प्लान। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के राशन कार्ड धारियों के लिए एक खुशखबरी है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अब 2022 तक फ्री में राशन का ऐलान कर सकते हैं। आगामी विधानसभा चुनाव के मद्देनजर सरकार कई बड़े ऐलान करने में जुटी हुई है। इसी कड़ी में राज्य की योगी सरकार इन दिनों मुफ्त राशन योजना को अगले साल मार्च तक बढ़ाने पर विचार कर रही है। एक मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो मौजूदा केंद्रीय खाद्य वितरण कार्यक्रम यानी कि पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना को आगे बढ़ाकर मार्च तक गरीबों के लिए मुफ्त में राशन पहुंचाने पर विचार किया जा रहा है। यहाँ पर आपको बता दें कि केंद्र सरकार की योजना में तीन किलो गेहूं और दो किलो चावल दिया जाता है, लेकिन राज्य सरकार इसमें एक किलो दाल भी जोड़ रही है। तो दोस्तों कमेंट करके जरूर बताएं कि क्या ऐसी योजना आपके राज्य, आपके शहर में भी लागू होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। और इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर की ड्रग्स मामले में आर्यन खान को हाई कोर्ट से मिल गई है जमानत। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि ड्रग्स मामले में अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को गुरुवार को जमानत मिल गई। बचाव पक्ष के वकील मुकुल रोहतगी बॉम्बे हाई कोर्ट के तीन दिन तक दलीलें सुनने के बाद आर्यन खान, अरबाज मर्चेंट, मुनमुन धमेचा को जमानत दे दी गई है। विस्तृत आदेश आज सुना दिया जाएगा। उम्मीद है कि आज या फिर शनिवार तक सभी जेल से बाहर भी आ जाएंगे। और इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर की केंद्रीय कर्मचारियों की धमाकेदार होगी दिवाली, सैलरी के साथ अब मिलेंगे बावन हजार नौ सौ सत्रह रुपए का डीए। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि केंद्रीय कर्मचारियों के लिए दिवाली 2021 धमाकेदार रहेगी। अक्टूबर में ही तीन फीसदी डीए बढ़ाने का ऐलान हो चुका है, मतलब कि अक्टूबर सैलरी से उन्हें इकतीस फीसदी की दर से महंगाई भत्ता मिलेगा। लेकिन इसमें खास बात तो ये है, इसे जुलाई से ही लागू किया गया है, मतलब कि केंद्रीय कर्मचारियों को जुलाई 2021 से ही इकतीस फीसदी की दर से पैसा मिलेगा। अक्टूबर की सैलरी में उन्हें पूरा भुगतान कर दिया जाएगा। मतलब साफ है कि तीन महीने का रुका हुआ एरियर यानी कि जुलाई, अगस्त और सितंबर का सबका मिलाकर एक साथ मिलेगा। और इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर की ट्रेन में सीट नहीं मिल रही है तो ना हो परेशान, 31 अक्टूबर से रेलवे चलाएगा 110 स्पेशल ट्रेनें। दोस्तों यहां पर आपको बता दें कि रेल मंत्रालय ने दिवाली और छठ पूजा के लिए 110 स्पेशल ट्रेनें चलाने का ऐलान कर दिया है। उत्तर रेलवे प्रशासन को 26 जोड़ी ट्रेन चलाने के लिए कहा गया है। दिवाली और छठ पूजा के लिए स्पेशल ट्रेन चलाने के बारे में रेल मंत्रालय ने ट्वीट करके जानकारी दी है। बताया यह गया है कि दिवाली और छठ पूजा मनाने घर जाने वाले यात्रियों की काफी संख्या होती है और ऐसे में वर्तमान में चलने वाली सभी ट्रेनों में बर्थ मिलना बंद हो गया है। रेल मंत्रालय ने यात्रियों की सुविधा के लिए देश में 110 ट्रेनें सभी जोन में चलाने के आदेश दिए हैं, जिससे कि यात्री त्योहार में घर पहुंच सकें। और इसी के साथ अगली बड़ी खबर की डेंगू का डंक, लगातार बढ़ रहे मामले, हल्का बुखार होने से भी अब डर रहे हैं लोग। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि देश में कोरोना संक्रमण का असर अभी पूरी तरह से खत्म भी नहीं हुआ है कि बरसाती बीमारियों ने दस्तक दे दी है। इन दिनों लोग डेंगू के कारण परेशान हैं। लगातार अपने पैर पसार रहे डेंगू ने लोगों की परेशानी को और बढ़ा दिया है। उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, पंजाब और दिल्ली समेत देश के कई हिस्सों में इसके कहर से लोग बेहाल हैं।
आपको बता दें कि प्रयागराज में डेंगू संक्रमितों की संख्या 609 पर पहुँच गई है। बुधवार को 44 नए लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है। वहीं आगरा की बात करें तो आगरा में डेंगू और वायरल बुखार के मरीजों की संख्या में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। गुरुवार तक ये आंकड़ा 518 पार कर गया है। उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड में 27 अक्टूबर तक डेंगू के कुल 370 मरीज सामने आए हैं और एक की मौत भी हो गई है। हरियाणा के चंडीगढ़, पंचकुला और मोहाली में भी डेंगू ने कहर बरपा दिया है। पंचकुला में 519, मोहाली में सबसे ज्यादा दो जबकि चंडीगढ़ में छह सौ छियानवे केस अब तक आ चुके हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें कि विभाग का कहना है कि ये बीमारी मच्छर के काटने से होती है। ऐसे में घरों के आसपास गंदगी और पानी को जमा न होने दें। दोस्तों आगे बढ़ें उससे पहले वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर से कर लें। और इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर की कर्नाटक के एक स्कूल में कोरोना विस्फोट, 32 स्कूली छात्र पाए गए पॉजिटिव। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि कर्नाटक के कोडगु जिले के एक स्कूल में कोरोना विस्फोट का मामला सामने आया है। यहाँ पढ़ने वाले 32 छात्र कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। इतनी बड़ी संख्या में छात्रों के संक्रमित पाए जाने का मामला ऐसे समय में आया है जब अधिकांश राज्यों में स्कूल और कॉलेज खुलने शुरू हो चुके हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि जहाँ 32 छात्र कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, उनमें से किसी भी छात्र में कोरोना के लक्षण नहीं पाए गए हैं, पर सभी छात्रों को आइसोलेशन में रखा गया है और उनकी निगरानी की जा रही है। और इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर कि महँगी हो सकती है देश में कई दवाएँ, चीन के बिजली संकट का पड़ सकता है असर। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि आने वाले समय में अगर दवा के लिए दुकानदार आपसे ज्यादा पैसे मांगे तो चौंकिएगा नहीं। दरअसल चीन में चल रहे बिजली संकट से कई दवाएँ महँगी हो सकती हैं। बिजली संकट की वजह से दवाओं के रॉ मटेरियल महँगे हो रहे हैं। रॉ मटेरियल के साथ पैकेजिंग मटेरियल की बढ़ी कीमतें और कंटेनर की कम सप्लाई ने भी फार्मा कंपनियों की दिक्कतें बढ़ा दी हैं। आपको बता दें कि सूत्रों का कहना है कि अगर कीमतें काबू में नहीं आई तो कई दवाओं के दाम बढ़ सकते हैं, खासकर से पैरासीटामोल और कई आम इस्तेमाल वाली एंटीबायोटिक दवाओं के दाम बढ़ना तो तय है। और इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर की पटाखों पर सरकार की सख्ती, इन राज्यों में लगा दी गई है पाबंदी। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि दिवाली का फेस्टिवल जब भी आता है तब तक पटाखों को जलाने से लेकर उसे बेचने तक में बहस छिड़ जाती है। ऐसे में बहुत से लोगों का मानना है कि कोविड 19 के बुरे दौर में पटाखे का इस्तेमाल ही बेकार है, जो सीधा इम्यूनिटी पर असर करती है। वहीं कई लोगों को सांस की बीमारी भी होती है, जिससे उनकी परेशानी बढ़ जाती है। दिवाली आते ही सरकार कड़े नियम लागू कर देती है और इस मौके पर पटाखों से होने वाले प्रदूषण पर भी रोक लगाने के लिए राज्य सरकारों ने कड़े नियम लागू कर दिए हैं। आपको बता दें कि कुछ राज्यों ने पटाखे जलाने पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया है, जबकि कुछ राज्य सरकारों ने ग्रीन पटाखे जलाने की मंजूरी दे दी है। हालाँकि ये नियम कुछ ही समय सीमा के लिए है। वहीं देखा जाए तो दिल्ली और मुंबई जैसे बड़े शहरों में सर्दी के मौसम में पहले ही एयर क्वालिटी काफी खराब रहती है। ऐसे में लोगों का मानना है कि पटाखे जलाने की वजह से ज्यादा पॉल्यूशन होता है। तो दोस्तों आपको बता दें कि राजस्थान सरकार ने दो घंटे पटाखे जलाने की छूट दी हुई है, जबकि पंजाब सरकार ने पटाखों पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया है। पश्चिम बंगाल की बात करें तो पश्चिम बंगाल में ग्रीन पटाखे जलाने की अनुमति दी गई है, पर रात आठ बजे से लेकर दस बजे तक और छठ पूजा पर शाम छह बजे से लेकर आठ बजे तक ग्रीन पटाखे जला सकते हैं। और इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर कि भारत में बीते 24 घंटे में सोलह नए कोविड के मामले, कल से 20 फ़ीसदी ज़्यादा। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि देश में बीते 24 घंटे में कोरोना वायरस के 16,156 नए मामले सामने आए और 733 लोगों की मौत हो गई है। रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव दो शून्य प्रतिशत पर है, जो मार्च 2020 के बाद सबसे ज़्यादा है। और इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर कि देश में 30 नवंबर तक बढ़ा दी गई है पाबंदियाँ। मंडाविया बोले, भारत बन सकता है अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य पर्यटन केंद्र। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि केंद्रीय गृह मंत्रालय ने गुरुवार को कोरोना वायरस महामारी के प्रसार को बढ़ने से रोकने के लिए मौजूदा कोविड प्रतिबंधों को तीस नवंबर तक बढ़ाने का फैसला किया है। सरकार का ये कदम कोविड के मामलों में कल के मुकाबले लगभग 20 फ़ीसदी की तेज़ी दर्ज आने के बाद लिया है। आपको बता दें कि 24 घंटे में देश में कोरोना के मामले ज़्यादा बढ़े हैं और इसी की वजह से इसका फैसला लिया गया है। आपको बता दें कि मंडाविया ने कहा है कि इससे पहले स्वास्थ्य का मतलब केवल इलाज समझा जाता था, लेकिन अब स्वास्थ्य को विकास के साथ जोड़ दिया गया है। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि भारत में अंतर्राष्ट्रीय स्वास्थ्य पर्यटन केंद्र बनने की क्षमता है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री narendra modi के दृष्टिकोण के चलते स्वास्थ्य को भारत में विकास से जोड़ा गया है। और इसी के साथ दोस्तों अगली बड़ी खबर की पाकिस्तान की जीत पर जश्न मनाने वालों पर दर्ज होगा देशद्रोह का केस, अब तक सात गिरफ़्तार। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप मैच के दौरान 24 अक्टूबर को हुए मैच में पाकिस्तान की जीत और भारत की हार पर खुशियाँ मनाने और पाकिस्तान में समर्थन के नारे लगाने के आरोप में UP पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस ने पाँच जिलों में सात लोगों को गिरफ़्तार किया है और चार को हिरासत में ले लिया है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बताया कि उस मैच में पाकिस्तान की जीत का जश्न मनाने वालों पर देशद्रोह का मुकदमा दर्ज करके कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों, आज के लिए बस यहीं तक। वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर से।